नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 27 दिसंबर, दिन बुधवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में बना अस्थायी रैन बसेरा और अस्थायी रैन बसेरा। इमरजेंसी कोटे का इस्तेमाल कर ऐसे पाएं confirm train ticket. BPSC TRE multiple result की उम्मीद कर रहे अभ्यर्थियों को अतुल प्रसाद की सलाह। भारत में अंग्रेजों के जमाने के तीन कानून खत्म। रोहित शर्मा ने बताया रविंद्र जडेजा के बॉक्सिंग डे टेस्ट न खेलने की वजह। अब चलिए बढ़ते हैं Bihar के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। UP police सिपाही के 60,244 पदों पर भर्ती। UP police में कांस्टेबल के 60,244 पदों के लिए भर्ती निकली है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह आधिकारिक website U P P B P B dot G O V dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की शुरुआत आज यानी कि 27 दिसंबर 2023 से हो रही है। वहीं आवेदन करने की अंतिम तारीख 16 जनवरी 2024 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से दसवीं के साथ बारहवीं कक्षा की परीक्षा उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। यदि किसी उम्मीदवार को आवेदन में असुविधा होती है तो वे बोर्ड द्वारा जारी शून्य चार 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 सात सात चार नौ शून्य एक शून्य पर कॉल करके सहायता प्राप्त कर सकते हैं। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए एक बार जारी की गई नोटिफिकेशन को जरूर देख लें। Bihar में बना अस्थायी रैन बसेरा और अस्थायी रैन बसेरा। Bihar सरकार के नगर विकास एवं आवास विभाग के द्वारा Bihar में 108 जगहों पर स्थायी रैन बसेरा और उनसठ स्थानों पर अस्थायी रैन बसेरा बनाया गया है, जहां लोगों के लिए सुरक्षित, स्वच्छ और निःशुल्क आवास की सुविधा उपलब्ध है। बता दें कि स्थायी रैन बसेरा में जो सुविधाएं मिल रही हैं उनमें प्रत्येक व्यक्ति के लिए पर्याप्त पचास वर्ग फुट जगह की सुविधा, चौकी, गद्दे एवं तकिए की सुविधा, चादर और कंबल की सुविधा, रोशनी एवं पंखे की सुविधा, शौचालय एवं स्नान घर की सुविधा, शुद्ध पेयजल की सुविधा, रजिस्टर टेबल और कुर्सी की सुविधा, आश्रय स्थल के प्रवेश द्वार पर डिस्प्ले बोर्ड की सुविधा, सीसीटीवी कैमरा एवं अग्निशामक यंत्र की सुविधा शामिल है। वहीं अस्थायी रैन बसेरा में चौकी, गद्दी, चादर और तकिए की सुविधा, कारपेट, कंबल की सुविधा, रोशनी एवं पंखे की सुविधा, शुद्ध पेयजल की सुविधा, रजिस्टर टेबल और कुर्सी की सुविधा, ट्रंक और आईना की सुविधा, सीसीटीवी कैमरा एवं अग्निशामक यंत्र की सुविधा मिलती है। मालूम हो कि रैन बसेरा में महिलाओं के लिए विशेष सुविधा उपलब्ध करवाई गई है, जिसमें अलग से बेड की सुविधा और महिला पदाधिकारी केयर टेकर होंगी। Bihari Birthday Special में आज हम बात करेंगे तोशी सिन्हा के बारे में। तोशी सिन्हा का जन्म आज ही के दिन 1978 में हुआ था। यह एक भारतीय डबिंग आर्टिस्ट है। उनका जन्म patna, Bihar में हुआ था। वह वर्तमान में मुंबई, महाराष्ट्र में रह रही हैं। उन्होंने cartoon channel Discovery Kids, Nickelodeon, Disney Channel, Cartoon Network, Pogo और यूटीवी किड्स में डबिंग कलाकार के रूप में काम किया। उन्होंने अंग्रेजी सीरीज को हिंदी में डब किया। जिस श्रृंखला को उन्होंने डब किया है वह है Lizzie McGuire, That's So Raven, Cory in the House, That's So Suite Life of Hannah Montana, Man Woman Wild और ड्रेक एंड जोस। उन्होंने एनिमेटेड श्रृंखला स्पाइडरमैन भी डब की, जहां उन्होंने चरित्र ब्लैक कैट को डब किया। तोशी ने कई दक्षिण भारतीय फिल्मों को हिंदी में डब भी किया। जिन फिल्मों में उन्होंने डबिंग आर्टिस्ट के रूप में काम किया है वे हैं नागवल्ली, अथाडू, धम्मू सामी, कोड़ी, चांटी, स्केच और भी बहुत कुछ। उन्होंने कुछ अंग्रेजी फिल्मों को हिंदी में भी डब किया, जिसमें the Tuxedo, Thor, Spectre, Divergent, Deadpool, Deadpool दो जैसे फिल्म शामिल है। सीबीएसई, आईसीएसई और Bihar Board के बारहवीं के मेधावी छात्रों को JEE Main Engineering के लिए मिलेगी छात्रवृत्ति। सीबीएसई, आईसीएसई और Bihar Board के बारहवीं बोर्ड के मेधावी विद्यार्थियों को अब इंजीनियरिंग कॉलेज में दाखिला लेने में कोई परेशानी न हो, इसको लेकर पहली बार प्री बोर्ड इंटरनेशनल scholarship से छात्रवृत्ति दी जाएगी। बता दें कि इस scholarship में चयनित छात्रों को इंजीनियरिंग कॉलेज में दाखिला लेने के लिए दस दशमलव तीन लाख रुपए की छात्रवृत्ति दी जाएगी। यह परीक्षा देश भर में बिट्स पिलानी दुबई द्वारा ली जाएगी। यह परीक्षा तीन घंटे के लिए आयोजित की जाएगी, जिसमें भौतिकी, रसायन शास्त्र और गणित विषय शामिल होंगे। मालूम हो कि यह परीक्षा हर स्कूल में आयोजित की जाएगी। वहीं इस परीक्षा में छात्र ऑफलाइन या ऑनलाइन दोनों ही तरह से परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। परीक्षा के लिए पंजीयन की अंतिम तिथि इकतीस दिसंबर तक निर्धारित की गई है और परीक्षा बीस जनवरी दो हज़ार चौबीस तक आयोजित की जाएगी। New Year के दिन ZOO में Entry fees सौ रुपए। नए साल के आने में अब बस कुछ ही दिन बाकी रह गए हैं। ऐसे में नए साल को लेकर patna में कई तैयारियां की जा रही है। बता दें कि patna में स्थित ZOO और बिहार म्यूजियम सोमवार को बंद रहते हैं, लेकिन New Year के कारण इसे सोमवार को भी खोला जाएगा। हालांकि टिकट के दाम आम दिनों के मुताबिक उस दिन ज्यादा होंगे। मालूम हो कि New Year के दिन patna ZOO में प्रति वयस्क सौ रुपए और शिशु के लिए पचास रुपए टिकट के शुल्क लगेंगे। वहीं लोगों की भीड़ को देखते हुए काउंटर की संख्या को भी बढ़ाया जाएगा। वहीं इको पार्क में प्रति वयस्क के लिए पचास रुपए और बच्चों के लिए पच्चीस रुपए निर्धारित किए गए हैं। हालांकि अगर इस दौरान कोई अपने साथ कैमरा लेकर आता है तो उसे कैमरे के लिए भी शुल्क देना होगा। वहीं बिहार म्यूजियम में भीड़ को देखते हुए काउंटर बढ़ाए जाएंगे। हालांकि टिकट के दामों में कोई वृद्धि नहीं की जाएगी। नई पर्यटन नीति को मिली मंजूरी। बीते दिन नीतीश कुमार की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक में कुल उनतीस एजेंडों पर मुहर लगाई गई, जिसमें से एक नई पर्यटन नीति को मंजूरी मिलना भी शामिल है। ऐसे में अब राज्य में नई टूरिज्म पॉलिसी के तहत निवेशकों और उद्यमियों को उनकी पूंजी निवेश पर अलग अलग स्लैब में सब्सिडी दी जाएगी। इस बारे में पर्यटन सचिव अभय कुमार सिंह के द्वारा बताया गया कि पर्यटन के क्षेत्र में विभाग की ओर से तीन करोड़ रुपए तक की कैपिटल सब्सिडी या दस करोड़ तक निवेश करने पर तीस प्रतिशत सब्सिडी दी जाएगी। इसके साथ ही पचास करोड़ तक के निवेश पर दस करोड़ कैपिटल या निवेश की गई पूंजी पर पच्चीस प्रतिशत की सब्सिडी दी जाएगी। उन्होंने बताया कि कैपिटल सब्सिडी का आधा हिस्सा प्रतिष्ठापन शुरू करने पर पच्चीस प्रतिशत दो साल पूरा होने पर और बाकी पांच साल बाद दिया जाएगा। इस, इसके अलावा निवेशकों को भूमि के किस्त निर्धारण, जमीनों की खरीदारी या ट्रांसफर के स्टाम्प शुल्क और पंजीकरण शुल्क में की लागत में शत प्रतिशत और टूरिस्ट यूनिट के संचालन पर स्टेट जीएसटी का अस्सी प्रतिशत का रीइंबर्समेंट दिया जाएगा। इसके अलावा बिजली बिल में भी पांच प्रतिशत की छूट दी जाएगी।
इमरजेंसी कोटे का इस्तेमाल कर ऐसे पाएं कंफर्म ट्रेन टिकट। भारतीय रेलवे के द्वारा यात्रियों के लिए कई सुविधाएं उपलब्ध करवाई जाती हैं। इन्हीं सुविधाओं में से एक सुविधा इमरजेंसी कोटा का भी है, जिसके जरिए आप अपने वेटिंग टिकट को कंफर्म टिकट में बदल सकते हैं। मालूम हो कि भारतीय रेलवे के द्वारा पहले इमरजेंसी कोटा की शुरुआत केवल अपने कर्मचारियों के लिए की गई थी, लेकिन अब विधायकों, सांसदों, न्यायिक अधिकारियों और सिविल सेवा के अधिकारियों के लिए भी शुरू कर दी गई है। वहीं आम आदमी भी इमरजेंसी टिकट की मांग कर सकते हैं। इसके लिए आपात स्थिति जैसे कि सरकारी संयुति पर यात्रा, बीमारी, परिवार में शोक या फिर इंटरव्यू का होना जरूरी है। इमरजेंसी कोटा के लिए सबसे पहले आपको एक फॉर्म भरना होगा और फिर इस फॉर्म को लेकर आप जोनल इमरजेंसी सेल, मंडल हेडक्वार्टर या स्टेशन में संपर्क कर सकते हैं। रेलवे अधिकारियों के द्वारा सीटों की उपलब्धता और यात्री की इमरजेंसी चेक की जाएगी और फिर इसके बाद ही वेटिंग टिकट को कंफर्म किया जाएगा। बीपीएससी टीआरई मल्टीपल रिजल्ट की उम्मीद कर रहे अभ्यर्थियों को अतुल प्रसाद की सलाह। Bihar लोक सेवा आयोग द्वारा दूसरे चरण की शिक्षक नियुक्ति परीक्षा के नतीजे जारी करने की प्रक्रिया जारी है, लेकिन सबके बीच कई शिक्षक अभ्यर्थी ऐसे भी हैं जो मल्टीपल नतीजों का इंतजार कर रहे हैं और इन अभ्यर्थियों के मन में काउंसलिंग को लेकर असमंजस की स्थिति भी बनी हुई है। ऐसे में अब इन अभ्यर्थियों को लेकर Bihar लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष अतुल प्रसाद के द्वारा सलाह दी गई है। उन्होंने एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर लिखा है कि टीआरई दो दशमलव शून्य उम्मीदवार जो कई परिणामों की उम्मीद कर रहे हैं, उन्हें सभी परिणामों की प्रतीक्षा करनी चाहिए और फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन काउंसलिंग के लिए जाना चाहिए। सीएजी की रिपोर्ट में खुलासे के बाद केंद्र सरकार ने Bihar के नौ जिलों से मांगे करोड़ों रुपए। सीएजी की रिपोर्ट से इस बात का खुलासा हुआ है कि राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम के तहत उपलब्ध कराई गई राशि में देश के कई राज्यों में करोड़ों की गड़बड़ी हुई है, जिसमें Bihar के भी नौ जिले शामिल हैं। ऐसे में इस राशि की वसूली को लेकर केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय की आर्थिक सलाहकार कल्याणी मिश्रा के द्वारा Bihar के सामाजिक सुरक्षा कल्याण विभाग के सचिव को पत्र लिखकर आग्रह किया गया है, जिसको देखते हुए सामाजिक सुरक्षा निदेशक प्रशांत किशोर सीएच के द्वारा राज्य के सभी नौ जिलों के सहायक निदेशक से योजनावार अनधिकृत व्यय राशि जमा कराने को कहा गया है। बता दें कि राज्य के जिन नौ जिलों में राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम के तहत उपलब्ध कराई गई राशि में गड़बड़ी पाई गई है, उनमें muzaffarpur, दरभंगा, sitamarhi, भागलपुर, रोहतास, सहरसा, katihar, नवादा एवं kaimur जिला शामिल है। Bihar पर्यटन में आज हम बात करेंगे गुरुद्वारा बाल लीला के बारे में। तख्त श्री हरमंदिर साहब जी patna के समीप गुरुद्वारा बाल लीला मैनी संगत है। एक संकरी गली में स्थित इस गुरुद्वारे की स्थापना 28 अगस्त सोलह सौ अड़सठ को हुई थी। जैसा कि इस तीर्थ स्थान के पुराने बाहरी दरवाजे पर लकड़ी पर एक नक्काशी में कहा गया है, यह वह भवन है जहां राजा फतेह चंद मैनी और रानी विशंभरी देवी रहते थे और जहां गुरु गोविंद सिंह बालक के रूप में अक्सर खेला करते थे। गुरुद्वारा के बारे में कहानी यह है कि भगवान की कृपा से राजा फतेह चंद मैनी के पास सब कुछ था और राजा और उनकी पत्नी के लिए दुख का एकमात्र कारण यह था कि वे निसंतान थे। वे भगवान राम के भक्त पंडित शिव दत्त के बहुत बड़े प्रशंसक थे। पंडित शिवदत्त ने तब उन्हें दिव्य संतान बाला प्रीतम या गोविंद राय के बारे में बताया। उन्होंने कहा कि वह बच्चा उनके जीवन को आशा और आनंद से भर देगा। राजा फतेह चंद मैनी और उनकी पत्नी बाला प्रीतम को अपना पुत्र मानते थे। उन्होंने अपने महल और संपत्ति को उसे उपहार में देने का फैसला किया। वर्षों बाद इस स्थान पर एक सुंदर गुरुद्वारा का निर्माण किया गया और इसका नाम गुरुद्वारा बाल लीला मैनी संगत रखा गया। आज भी यहाँ बाला प्रीतम की स्मृति में उबले हुए चने और पूरियों का प्रसाद के रूप में परोसने की परंपरा जारी है। केबीसी में पांच करोड़ जीतने वाले सुशील कुमार भी बनेंगे BPSC Teacher. Bihar के पूर्वी चंपारण जिले के सुशील कुमार, जिन्होंने कौन बनेगा करोड़पति में पांच करोड़ रुपए जीते थे, वो भी अब बीपीएससी शिक्षक बन गए हैं। बता दें कि सुशील कुमार के द्वारा छह से आठ और ग्यारह से बारह दोनों परीक्षाओं में बाजी मार ली गई है। दरअसल सुशील कुमार ने वर्ग छह से आठ में सोशल साइंस में एक हजार छह सौ बानवे रैंक हासिल किया, तो वहीं वर्ग ग्यारह से बारह में मनोविज्ञान में एक सौ उन्नीसवां रैंक हासिल किया है। उन्होंने बताया कि केबीसी में जीतने के बाद उन्होंने अपनी पढ़ाई जारी रखी और शिक्षा के क्षेत्र में जाने का लक्ष्य निर्धारित किया। इन्होंने अपनी पीएचडी बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी से कर रहे हैं। मालूम हो कि सुशील कुमार मनरेगा में कंप्यूटर ऑपरेटर की नियुक्ति करते थे। वहीं इन्होंने पर्यावरण संरक्षण के दिशा में भी काफी सफल प्रयास किया है। इनके द्वारा चलाया गया गौरैया संरक्षण अभियान एवं चंपा से चंपारण अभियान पूरे राज्य में चर्चा का विषय बना। तीन फर्जी शिक्षक अभ्यर्थियों के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने का आदेश। Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा तीन ऐसे फर्जी शिक्षक अभ्यर्थियों को पकड़ा गया है, जिनके द्वारा अन्य अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्र और आवेदन पत्र के आधार पर सहरसा और vaishali जिले के विद्यालयों में योगदान दिया जा रहा था, लेकिन नियुक्ति कंफर्म होने से पहले कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर के द्वारा इस फर्जीवाड़े को पकड़ा गया और योगदान संबंधी आवेदन पत्र को स्वीकृत नहीं किया गया। वहीं इसके अलावा संबंधित अभ्यर्थी का फोटो आवेदन में संलग्न फोटो से भी मैच नहीं किया। इसे गंभीरता से लेते हुए शिक्षा विभाग ने संबंधित तीनों अभ्यर्थियों के विरुद्ध प्राथमिकी दर्ज करने का आदेश संबंधित जिला शिक्षा पदाधिकारियों को दिया है। बता दें कि इन तीन लोगों को माध्यमिक शिक्षा निदेशक कन्हैया प्रसाद के द्वारा दिए गए आदेश के मुताबिक पकड़ा गया है। दरभंगा और दिल्ली के बीच इस दिन से चलेगी अमृत भारत एक्सप्रेस। 30 दिसंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा केसरिया रंग की देश की पहली दो अमृत भारत ट्रेनों को हरी झंडी दिखाकर दरभंगा, आनंद विहार और मालदा टाउन बेंगलुरु के बीच परिचालन की शुरुआत की जाएगी। बता दें कि दरभंगा से नई दिल्ली जाने वाली अमृत भारत का रैक दो तीन दिनों में दरभंगा स्टेशन पर पहुंचने के आसार हैं, जो कि नॉन एसी होंगे और उनका किराया प्रीमियम ट्रेनों से तेरह से बीस फीसदी अधिक हो सकता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस ट्रेन की अधिकतम रफ्तार एक सौ तीस किलोमीटर प्रति घंटा होगी। इसकी औसत रफ्तार पुल पुरुष तकनीक के चलते अन्य प्रीमियम ट्रेनों से अधिक होगी, क्योंकि इसमें दो इंजन होंगे। मालूम हो कि इसका इंजन वंदे भारत ट्रेन की तर्ज पर डिजाइन किया गया है। कोच की खिड़की के ऊपर और नीचे केसरिया पट्टी होगी। इस ट्रेन में यात्रियों को झटके नहीं लगेंगे। रफ्तार अधिक होने के कारण इस ट्रेन से दिल्ली से दरभंगा तक का सफर एक से दो घंटे घट जाएगा। नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी बनने के बाद इतनी मिलेगी सैलरी। बीते दिन कैबिनेट की बैठक में Bihar सरकार के द्वारा राज्य के करीब पौने चार लाख नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देकर एक बड़ा तोहफा दिया गया है। वहीं अब सभी नियोजित शिक्षक जिन्हें राज्यकर्मी का दर्जा मिलेगा, उन्हें भी Bihar सरकार के कर्मचारियों की तरह कई सरकारी सुविधाओं का लाभ भी मिलेगा। मालूम हो कि अब इन्हें वेतन के साथ साथ भत्ता भी मिलेगा। कक्षा एक से लेकर पांच तक के विशिष्ट शिक्षकों को पच्चीस हजार रूपए वेतन मिलेंगे। वहीं कक्षा छह से लेकर आठ तक के विशिष्ट शिक्षकों को अट्ठाईस हजार रूपए, जबकि कक्षा नौ से दस तक के शिक्षकों को इकतीस हजार रूपए और कक्षा ग्यारह से बारह तक के विशिष्ट शिक्षकों को बत्तीस हजार रूपए वेतन प्रति माह दिए जाएंगे। वहीं इसके अलावा इन शिक्षकों को महंगाई भत्ता, मकान किराया भत्ता, चिकित्सा भत्ता, शहरी परिवहन भत्ता, भत्ता, चिकित्सा भत्ता, शहरी परिवहन भत्ता, समय समय पर वेतन भत्तों में संशोधन किया जा सकता है। आठ वर्षों के बाद शिक्षकों की प्रोन्नति भी हो सकती है और साथ ही जिला शिक्षा पदाधिकारी शिक्षकों को जिला में स्थानांतरित कर सकते हैं। Bihar में जल्द ही बदलने वाला है मौसम। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने लेटेस्ट अपडेट जारी किया है। मौसम विज्ञानियों की ओर से Bihar को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। आईएमडी की माने तो प्रदेश में मौसम का मिजाज जल्द ही बदलने वाला है। नए साल में लोगों को मौसम के नए तेवर से दो चार होना पड़ सकता है। इसके साथ ही तापमान में गिरावट भी हो सकती है, जिसके चलते कपकपाती ठंड के साथ कोहरे का सामना करना पड़ सकता है। मौसम विभाग के ताजा अपडेट के अनुसार आगामी दो जनवरी दो हजार चौबीस से प्रदेश के कई हिस्सों में बारिश होने का पूर्वानुमान जताया गया है। बारिश के चलते फौरी तौर पर तो न्यूनतम तापमान में वृद्धि होने के आसार है, लेकिन बादल छटते ही पारे में गिरावट दर्ज की जा सकती है। इसके कारण ठंड का प्रकोप बढ़ेगा। आईएमडी ने बुधवार से कोहरा छाने की संभावना भी जताई है। मौसम विभाग से मिली जानकारी के मुताबिक अब नए साल में ठंड में बढ़ सकती है। इकतीस दिसंबर तक तापमान में आंशिक उतार चढ़ाव की स्थिति बनी रहेगी। जनवरी दो हजार चौबीस के पहले सप्ताह में पारा गिर सकता है। शिक्षक भर्ती रिजल्ट पर आपत्ति दर्ज करने में हुई गलती को लेकर आयोग ने अपनाया सख्त रुख। Bihar लोक सेवा आयोग के पहले चरण के शिक्षक भर्ती परीक्षा के रिजल्ट को लेकर ऑनलाइन शिकायत दर्ज कराने में गलती करने वाले एक सौ इकहत्तर अभ्यर्थियों के खिलाफ आयोग के द्वारा सख्त रुख अपनाते हुए नोटिस भेजा गया था। वहीं अभ्यर्थियों द्वारा संतोषजनक स्पष्टीकरण न दिए जाने पर अगले एक साल के भर्ती परीक्षाओं से उन्हें प्रतिबंधित कर दिया गया है। वहीं आयोग की ओर से इन अभ्यर्थियों का रोल नंबर लिस्ट भी जारी कर दिया गया है। वहीं इस बारे में आधिकारिक वेबसाइट पर जारी किए गए नोटिस में कहा गया है कि टीआरई एक रिजल्ट को लेकर शिकायत करने वाले अभ्यर्थियों से उनतीस नवंबर से बारह दिसंबर दो हज़ार तेईस तक ऑनलाइन आपत्तियां मांगी गई है। ऐसे में निर्धारित अवधि में कुल एक हज़ार सात सौ छप्पन अभ्यर्थियों के द्वारा आवेदन दिए गए थे, लेकिन आयोग के द्वारा जांच में पाया गया कि एक हज़ार सात सौ छप्पन आवेदन पत्रों में से सात सौ इकतालीस आवेदन पत्र ऐसे थे जो बिना शपथ पत्र के समर्पित थे।
इग्नू जनवरी 2024 सत्र के लिए रजिस्ट्रेशन शुरू। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय यानी कि इग्नू के जनवरी सत्र में नामांकन लेना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि इसके लिए आवेदन की शुरुआत हो चुकी है। ऐसे में इच्छुक अभ्यर्थी इग्नू की आधिकारिक वेबसाइट IGNOU dot A C dot in पर जाकर अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख इकतीस जनवरी दो हज़ार चौबीस तक निर्धारित की गई है। वहीं इस संबंध में नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है, जिसे उम्मीदवार वेबसाइट पर चेक कर सकते हैं। मालूम हो कि पंजीकरण के दौरान उम्मीदवार इस बात का ध्यान रखें कि वे वैध मोबाइल नंबर और मेल आईडी ही दर्ज करें, क्योंकि संस्थान की ओर से सूचना अभ्यर्थियों के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और मेल आईडी के जरिए ही उपलब्ध करवाई जाएगी। ललन सिंह के इस्तीफे पर विजय कुमार चौधरी ने बताई पूरी बात। बीते दिन मंगलवार को जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह के इस्तीफे को लेकर सियासी गलियारे में चर्चा तेज हो गई थी, लेकिन इन्हीं चर्चाओं के बीच Bihar सरकार के मंत्री विजय कुमार चौधरी के द्वारा इस बारे में पूरी बात बताई गई। उन्होंने कहा कि पार्टी कार्यालय में ऐसी कोई जानकारी नहीं है और न ही ऐसी कोई चर्चा हुई है। उन्होंने कहा कि यह अफवाह है। लोकसभा चुनाव सामने है, Bihar में बाद में विधानसभा चुनाव भी है, तैयारी करनी है, क्या रणनीति रहेगी, इस पर चर्चा करने के लिए उनतीस दिसंबर दो हजार तेईस को देश की राजधानी दिल्ली में राष्ट्रीय कार्यकारिणी और राष्ट्रीय परिषद की बैठक होने वाली है। उन्होंने कहा कि इंडिया गठबंधन में काफी पार्टियां हैं, सीट शेयरिंग के लिए बैठक हो रही है, जेडीयू में कोई अंदरूनी कलह नहीं है, हम जो बोल रहे हैं वही सही है। उन्होंने कहा कि महागठबंधन में सीट शेयरिंग का मामला जल्द सुलझा लिया जाएगा। वहीं ललन सिंह के द्वारा भी खुद इस बात का खंडन किया गया और बेबुनियाद बताया गया। राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे ने Bihar के कांग्रेस नेताओं से की मुलाकात। बीते दिन कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व के द्वारा Bihar के वरिष्ठ कांग्रेसी नेताओं के साथ दिल्ली में बैठक आयोजित की गई। बता दें कि कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और कांग्रेस नेता राहुल गांधी के साथ Bihar के वरिष्ठ कांग्रेसी नेता की इस बैठक में Bihar कांग्रेस के नवनियुक्त प्रभारी मोहन प्रकाश और कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश सिंह भी शामिल हुए। वहीं इस बैठक में Bihar में कांग्रेस को कितनी सीटें चाहिए, इस पर प्रदेश के नेताओं से राय ली गई और साथ ही आगामी लोकसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर भी इस बैठक में चर्चा की गई। बैठक के बाद मल्लिकार्जुन खड़गे के द्वारा कहा गया कि लोकसभा चुनाव संबंधी तैयारियों को लेकर Bihar कांग्रेस नेताओं से चर्चा हुई है। उन्होंने कहा कि Bihar में महागठबंधन सरकार मजबूती से Bihar के लोगों को आशा के अनुरूप काम कर रही है। हम सामाजिक न्याय के प्रति प्रतिबद्ध हैं। Bihar की तरक्की, खुशहाली और अमन चैन के लिए कांग्रेस का एक एक कार्यकर्ता पूरी मेहनत से जन जन तक जाने को और Bihar के लोगों की आकांक्षाओं के अनुरूप खड़ा उतरने को तत्पर है। बीजेपी के साथ सीएम नीतीश के आने की अटकलों पर शाहनवाज हुसैन का बयान। पिछले कुछ दिनों से राजनीतिक गलियारों में ऐसी खबरें चल रही हैं कि Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। वहीं अब इन अटकलों पर पूर्व मंत्री और भाजपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता सैयद शाहनवाज हुसैन के द्वारा मीडिया से बात करते हुए कहा गया कि अब भाजपा और जेडीयू कभी एक नहीं हो सकते हैं। बीजेपी आगामी चुनाव में 40 के 40 सीट जीतेगी। 2024 के चुनाव में क्या परिणाम होगा उससे पहले ही आपके सामने परिणाम हाजिर है कि आपस में ही द्वंद्व शुरू हो गई है। ऐसे में अब अंदाजा लगाया जा सकता है कि 2024 किसका है। मालूम हो कि उनके इस बयान से भाजपा और जेडीयू के बढ़ रही नजदीकियों के कयास पर विराम लगा दिया गया है। वहीं यह सभी बातें उन्होंने भागलपुर दौरे के दूसरे दिन मीडिया से बातचीत करते हुए कही है। भारत में अंग्रेजों के जमाने के तीन कानून खत्म। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा भारत में अंग्रेजों के जमाने में बने तीन कानून खत्म करते हुए भारतीय न्याय संहिता, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता और भारतीय साक्ष्य बिल को अपनी मंजूरी दे दी गई है। ऐसे में अब ये तीनों बिल कानून बन गए हैं। अब आईपीसी को भारतीय न्याय संहिता, सीआरपीसी को भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता और इंडियन एविडेंस एक्ट को भारतीय साक्ष्य संहिता के नाम से जाना जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पहले आईपीसी से यह तय किया जाता था कि कौन सा काम अपराध है और इसके लिए सजा क्या होगी। वहीं सीआरपीसी में गिरफ्तारी, जांच और मुकदमा चलाने की प्रक्रिया लिखी गई है, जबकि तथ्यों को कैसे साबित किया जाए, बयान कैसे दर्ज होगा, ये सब इंडियन एविडेंस एक्ट में है। ऐसे में अब ये सभी नए कानून में आ गए हैं। रोहित शर्मा ने बताया रविंद्र जडेजा के बॉक्सिंग डे टेस्ट न खेलने की वजह। भारत और साउथ अफ्रीका के बीच खेले जाने वाले दो मैचों की टेस्ट सीरीज के पहले टेस्ट में भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा के द्वारा बताया गया कि स्टार ऑलराउंडर रविंद्र जडेजा पहला टेस्ट नहीं खेल रहे हैं, उनकी जगह आर अश्विन को मौका दिया गया है। उन्होंने बताया कि जडेजा की पीठ में थोड़ी ऐंठन थी, इसलिए अश्विन को उनकी जगह शामिल किया गया है। अश्विन अच्छे स्पिनर हैं। इसके अलावा तेज गेंदबाज शार्दुल ठाकुर, मोहम्मद सिराज और जसप्रीत बुमराह भी खेल रहे हैं। वहीं प्रसिद्ध कृष्णा अपना डेब्यू कर रहे हैं। मालूम हो कि रविंद्र जडेजा टीम के सबसे खतरनाक ऑलराउंडर में से एक है, जिन्होंने अपने टेस्ट करियर में अब तक सड़सठ मैच खेलते हुए 2804 रन बनाए हैं, जिसमें तीन शतक और उन्नीस अर्धशतक शामिल है। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। कोलकाता में 1861 में पहली बार चाय की सार्वजनिक बोली संपन्न हुई। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन के दौरान 1911 में पहली बार जन गण मन गाया गया। झारखंड के धनबाद जिले स्थित चासनाला में 1975 में हुए कोयला खदान दुर्घटना में तीन सौ बहत्तर लोगों की मौत हुई। भारत पाक युद्ध रोकने के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका व रूस सक्रिय लश्कर ए तोयबा ने 2001 में अब्दुल वाहिद कश्मीरी को अपना नया प्रमुख नियुक्त किया। भारत ने 2004 में तीसरे और अंतिम वनडे में बांग्लादेश को हराकर श्रृंखला दो एक से जीती। सन 2008 में वी शांताराम पुरस्कार समारोह में तारे जमी पर को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिला। उर्दू फारसी के प्रख्यात कवि मिर्जा गालिब का जन्म सत्रह सौ संतानवे में हुआ। पंजाब के प्रमुख सिख कार्यकर्ता उज्जवल सिंह का जन्म अठारह सौ पंचानवे में हुआ। उत्तराखंड के पहले मुख्यमंत्री नित्यानंद स्वामी का जन्म उन्नीस सौ सत्ताईस में हुआ। भारत के राजनेता तथा हिंदी साहित्यकार शंकर दयाल सिंह का जन्म उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ। परमवीर चक्र सम्मानित भारतीय सैनिक लांस नायक अल्बर्ट एक्का का जन्म उन्नीस सौ बयालीस में हुआ। बॉलीवुड अभिनेता सलमान खान का जन्म उन्नीस सौ पैंसठ में हुआ। त्रावणकोर केरल के महाराजा तथा दक्षिण भारतीय कर्नाटक संगीत परंपरा के सर्वोत्कृष्ट संगीतज्ञों में से एक स्वामी तिरुनल का निधन अठारह सौ छियालीस में हुआ।
वायरल में आज हम बात करेंगे नेशनल करियर सर्विसेज के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे नेशनल करियर सर्विसेज के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि एक ऐसा दावा किया जा रहा है कि कथित तौर पर नेशनल करियर सर्विसेज द्वारा भेजा गया एक फर्जी email at the rate N C S India प्राप्तकर्ता को प्रतिमाह बाईस हजार रुपए और स्पीड पोस्ट के माध्यम से एक स्वागत किट देने का दावा करता है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह एक घोटाला है। नेशनल करियर सर्विसेज कभी भी ऐसा कोई ईमेल नहीं भेजता। फालतू के प्रमोशनल मेल से अब नहीं भरेगी स्टोरेज। जीमेल ऐप में प्रमोशनल मेल्स के चलते स्टोरेज फटाफट भरने लगती है। अगर आप इन्हें समय समय पर डिलीट नहीं करते हैं तो गूगल अकाउंट के स्टोरेज कम होने लगती है और फुल हो जाने पर नए ईमेल्स नहीं मिलते। प्रमोशनल मेल्स से बचने के लिए गूगल जीमेल में अनसब्सक्राइब बटन देता है। हालांकि वर्तमान में ये ऑप्शन मेल्स के नीचे या तीन डॉट मेन्यू के अंदर मिलता है। इससे यूजर्स को हर मेल का अनसब्सक्राइब करने में ज़्यादा टाइम लगता है। अब नए अपडेट में कंपनी ने आईओएस ऐप में अनसब्सक्राइब बटन को मेल के टॉप पर दिया है। इससे यूजर्स आसानी से इस तरह के मेल से छुटकारा पा सकते हैं। फिलहाल ये अपडेट केवल आईओएस ऐप के लिए जारी किया गया है। एंड्रॉयड यूजर्स ये कब मिलेगा इसकी कोई जानकारी सामने नहीं आई है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, Bihar पुलिस दारोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, Bihar स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किस तिथि को भारत में सुशासन दिवस मनाया गया? ऑप्शन ए बाईस दिसंबर 2023, ऑप्शन बी तेईस दिसंबर 2023, ऑप्शन सी चौबीस दिसंबर 2023, ऑप्शन डी पच्चीस दिसंबर 2023। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 25 दिसंबर 2023। अगला सवाल, हाल ही में किसको यूनेस्को के सबसे खूबसूरत हवाई अड्डों में मान्यता मिली है? ऑप्शन ए कोलकाता हवाई अड्डा, ऑप्शन सी बेंगलुरु हवाई अड्डा के टी टू, ऑप्शन सी लखनऊ हवाई अड्डा, ऑप्शन डी दिल्ली हवाई अड्डा। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी बेंगलुरु हवाई अड्डे के टी टू। अगला सवाल, किस देश में 2027 से लोहे पर कार्बन बॉर्डर टैक्स लागू करेगा? Option A Bharat, option B Canada, option C America, option D United Kingdom. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी यूनाइटेड किंगडम। अगला सवाल, Bihar में महात्मा गांधी के रचनात्मक कार्यक्रम खादी का कार्य कब आरंभ हुआ था? ऑप्शन ए 1921, ऑप्शन बी 1924, ऑप्शन सी 1920, ऑप्शन डी 1923।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 1921। अगला सवाल, अखिल भारतीय चरखा संघ की Bihar शाखा का मुख्यालय कहाँ स्थित नहीं रहा है? Option A Patna, option B muzaffarpur, option C Madhubani, option D Bhagalpur. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी भागलपुर। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवालों का जवाब दिया है उनके नाम है राम नबी मांझी, अजहर हुसैन अंसारी, अरशद अंसारी, अंकुश कुमार, विवेक मिश्रा, शोभानंद ठाकुर, ओम कृष्णा, प्रहलाद कुमार, रविशंकर, राजन कुमार, अतीक खान, मोहम्मद सकीर हुसैन, कुमार राहुल राज, अनवर करीम खान, राजकिशोर महतो। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपने अब तक अपने जीवन में खुद के द्वारा निर्धारित किए गए लक्ष्य में कितनों में सफलता पाई है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।